JaisiyaRam, स्वागत है और विशेष स्वागत हमारे उन भाइयों का है जो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य हैं, यज्ञोपवीत जिनका हुआ है और जो पहनते हैं धोबी को धुलने के लिए नहीं दे दिए हैं, जो कई वर्षों से मिला ही नहीं। बहुत गलत परंपरा चल रही, लोग यज्ञोपवीत धारण नहीं कर रहे हैं, कर भी रहे हैं तो मनमाना कर रहे हैं, फिर भी चलो ठीक है जैसा भी कर रहे हैं। तो जिनका जनेऊ हुआ है, जो यज्ञोपवीत धारण करते हैं, उन सारे बंधुओं के लिए ये जो विशेष तीन अगस्त दो हज़ार बीस को रक्षाबंधन के दिन, पूर्णिमा के दिन, इस दिन जो है shravni upakarm किया जाता है। तो हर जगह पूरे देश में जो संस्कृत से जुड़े हुए हैं, क्योंकि इस दिन sanskrit divas भी होता है, Pooja Paath से, कर्म कांड से, अध्यापक से जुड़े जो भी हमारे आचार्यगण हैं, हर जगह पर, अयोध्या जी में था वहां, अब यहाँ मुंबई में रह रहा हूँ तो मेरा सौभाग्य, हमारे बहुत सारे भाई बंधु छोटे बड़े सब लोग जो है, हम सभी लोग श्रावणी करने के लिए जाते हैं। पहले बाणगंगा में जाते थे, अब ये नेशनल पार्क बोरीवली में जाते हैं। इस बार देखिए भगवान कहाँ भेजेंगे। तो हमें कहीं भी जाना चाहिए, सरोवर के किनारे जाना चाहिए। उस दिन कई तरह का स्नान होता है, स्नान के बाद संध्या वंदन होता है, उसके बाद में सप्तऋषियों की पूजा होती है, यज्ञोपवीत की पूजा होती है, यज्ञोपवीत का दान होता है, चारों वेदों के मंत्रों का उपाख्यान होता है, ऋषि परंपरा का वर्णन होता है, बहुत सारी विधियां होती हैं, बहुत आनंद का त्योहार है। एक्चुअली shravni upakarm ब्राह्मणों का त्योहार है, दशहरा क्षत्रियों का त्योहार है, दीपावली वैश्य बंधुओं का त्योहार है और होली जो है हमारे सभी भाई बहनों का त्योहार है। इनका विशेषता है, बाकी तो सभी के लिए सब कुछ छूट है, कहीं किसी को कोई मनाही नहीं है। तो जिनका भी जनेऊ हुआ, हाथ जोड़ के प्रार्थना है, जहां भी रहे, स्पेशली हमारे ब्राह्मण बंधु उस दिन पूर्णिमा भी है, सोमवार भी है, बहुत लालच हमारे आगे आएगा, उन लालच को छोड़ करके उस दिन हमें अपने ऋषियों का पूजा अवश्य करके साल भर के पापों से हमें निर्मूल होना चाहिए और जो है अपने ऋषियों को स्मरण करना चाहिए। स्वयं हम अगर तालाब में नहीं जा सकते, सामूहिक जलाशय में नहीं जा सकते, स्वयं जो है श्रावणी कैसे करें अपने घर में ही। इस लिंक को अवश्य देखिएगा, इस लिंक में पूरा shravni upakarm स्वयं आप अपने घर में कैसे कर सकते हैं बताने का प्रयत्न किया हूं। ना बड़ा सही, छोटे में ही सही, हम लोगों को अवश्य करना चाहिए। sanskrit divas shravni upakarm की आप सभी को बहुत बहुत बधाइयां। आप सभी बंधुओं से हाथ जोड़ के प्रार्थना है, इस दिन को जाया मत जाने दीजिए। और बहुत ही अच्छी बात है, इस समय प्रातः साढ़े आठ बजे के आसपास तक भद्रा है, उसके बाद अच्छी तरह से पहले भी चले जाइए, उसके बाद में श्रावणी पूजा कीजिए और मध्याह्न काल में जो है अपने बहनों से रक्षा धारण कराइए। इस shravni upakarm से संबंधित अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट्स कीजिएगा, पुनः बताने का प्रयत्न करूंगा। फिर मिलूंगा एक नई जानकारी के साथ में। जय सिया राम।
ओम शिव शंकर बम भोले भोले।
शिव शंकर बम भोले, ओम शिव शंकर बम भोले, भोले ओम शिव शंकर बम भोले। क्यों मेरा क्यों मेरा मन बाबोले, क्यों मेरा मन बाबोले, क्यों मेरा मन बाबोले।